नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टडी फॉर UPSC PCS में स्वागत है। 68 bpsc pt paper आपका हो गया। बहुत सारे लोगों का अच्छा गया एग्ज़ाम, बहुत सारे लोगों का ख़राब गया एग्ज़ाम। कल हमने आंसर की डिस्कस किया था। सबसे पहले सब चीज़ छोड़ के एक चीज़, कल जो हमने आंसर की डिस्कस किया, फाइन जो इसमें जो बाकी था हिस्ट्री सेक्शन छोड़ के बाकी सारे सवाल का किया था, उसमें बहुत सारे मिस्टेक थे आंसर में, मैंने किए थे, तो इसलिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ इस चीज़ के लिए। बहुत सारे आंसर में गलत थे। एक्चुअली में होता क्या है ना, जब एग्ज़ाम होता है तो एग्ज़ाम के बाद एक होड़ हो जाती है आंसर को अपलोड करने को लेकर, तरह तरह के लोग वो करते हैं, तो उसी में जल्दबाजी में कुछ क्वेश्चंस ही गलत थे, लेकिन कुछ क्वेश्चंस गलत थे, लेकिन वो भी गलत नहीं होना चाहिए। ये मेरी गलती है, मैं इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। ओके, गलती मानने में कोई बुराई नहीं होती है, मान लेनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आज की चीज़ों पर हम लोग बात करते हैं। 68 बीपीएससी पीटी के पेपर को हम लोग थोड़ा सा एनालाइज करेंगे। सबसे पहले पेपर का सोर्स क्या था और 69 के लिए किस तरह से पढ़ना चाहिए, ताकि 68 का पैटर्न जो बदला है उसको थोड़ा सा ढंग से समझने की कोशिश करते हैं, स्थिरता के साथ समझने की कोशिश करेंगे। एक एक चीज़ को, छोटे छोटे चीज़ों को मैं दिखाऊंगा कि कैसे किस तरह से इस बार पेपर अलग आया था। छोटे छोटे बारीक चीज़ों को दिखाऊंगा, फिर आपको मैं सोर्स बताऊंगा, 69 को लेकर किस तरह से पढ़ना चाहिए उसको भी मैं बताऊंगा। हर चीज़ पर हम लोग बात करेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ओके, एकदम बेसिक से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, कल के लिए तो मैंने बोल ही दिया कि कल के पेपर में मैक्सिमम सवाल मैंने सही डिस्कस किए, तो कुछ क्वेश्चंस में गलत हो गया था। तो आज का ये जो हम लोग शुरू करते हैं, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि कहाँ कहाँ से सवाल पूछे गए थे। सोर्स को देखिएगा आप। ओके, चलिए शुरू करते हैं। पहला मैं दिखाता हूँ क्या लिखा हुआ है यहाँ पर। एक सवाल आया था, लोहे का प्रयोग सबसे पहले कितने हज़ार वर्ष पूर्व हुआ था। रूम में बैठ के सबको आसान लग सकता है वो क्वेश्चन, लेकिन एग्जामिनेशन हॉल में वो कई सारे लोगों को दिक्कत पैदा कर रहा होगा। लेकिन उस सवाल में जो दिया हुआ था छः हज़ार बीसी, नौ हज़ार, बारह हज़ार, बारह हज़ार वर्ष पूर्व, तो आपको खुद ही एक अंदाज़ा लग जाना चाहिए था कि सिंधु घाटी सभ्यता कितने हज़ार वर्ष पूर्व है। अगर आप दो हज़ार ईस्वी पूर्व उसको मानते हैं तो आज से लगभग चार हज़ार ईस्वी पूर्व हुआ। सिंधु घाटी सभ्यता लोहे का उपयोग तो हम लोगों को नहीं दिखता है, यानी कि पूर्ण रूप से वो ताम्रपाषाण था। थोड़ा सा मैं आप लोगों को क्वेश्चन करने का तरीका एक बता रहा हूँ कि आप अगर अंदाज़ा लगाते नहीं भी याद होता, फैक्ट वो ये नहीं याद होता है किसी को, तो भी आप कर सकते हैं। ताम्रपाषाण था और उसकी आयु कितनी है, आज से चार हज़ार वर्ष पूर्व मान लेते हैं, तो उसमें तो आंसर में कोई सा भी नहीं था। और देखो ये NCERT है, NCERT में क्या लिखा हुआ है, लगभग एक हज़ार ईसा पूर्व में लोहा कर्नाटक के धारवाड़ जिले में मिलता है। एक हज़ार ईसा पूर्व है तो आज से लगभग में तीन हज़ार ईस्वी हो गया, तीन तीन हज़ार वर्ष पूर्व हो गया। NCERT से ही सारे क्वेश्चन आए थे, सारे के सारे NCERT से आए थे। एक एक क्वेश्चन मैं दिखा सकता हूँ, लेकिन मैं करीब मैं दस बीस क्वेश्चन लेके आया हूँ जिससे आपको ये पता चल जाए कि हाँ NCERT से आया था।
अगले सवाल पर चलते हैं। गुप्त काल के मंदिरों के नाम दिए हुए थे, ये भी NCERT है। कानपुर के भीतर गांव, गाजीपुर के भीतरी और झांसी के देवगढ़ के ईंट के मंदिर भी उल्लेखनीय हैं। नालंदा का बौद्ध विहार पाँचवीं सदी में बना है। इसकी सबसे पहले की संरचना जो ईंट की है गुप्त काल में बनी हुई है। यही सब मंदिरों के नाम दिए हुए थे, पूछा हुआ था ये किस काल के मंदिर समूह है, सीधा सा यही क्वेश्चन उठा के पूछ लिया था। अगले पर चलते हैं। अगला कौन सा है? प्रेस और साहित्य की भूमिका। और ये जो था कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में अतीत यानी कि इतिहास लेखन ने किस प्रकार मदद किया था, स्टेटमेंट वाला सवाल था वो। अब आ जाओ भारत के अतीत की खोज, NCERT का चैप्टर है ये गुरु, मॉडर्न हिस्ट्री का है ये। भारत इस कदर से पस्त हो चुके थे भारतीय, ये सब दिया हुआ है, ये मैं मुख्य रूप से यहाँ पर दिखाता हूँ। देखो सीधा सीधा वही लाइन लिखा हुआ मिलेगा आपको कि इस प्रचार का जवाब देकर अनेक राष्ट्रवादी नेताओं ने जनता में आत्मविश्वास, आत्मसम्मान जगाने के प्रयत्न किए। वे गर्व से भारत की सांस्कृतिक धरोहर की ओर संकेत करने और आलोचक अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, विक्रमादित्य, अकबर जैसे शासकों की राजनीतिक उपलब्धियों पर ध्यान दिलाया। इस कार्य में विद्वानों ने कला, स्थापत्य, साहित्य, दर्शन, विज्ञान, राजनीति, भारत के राष्ट्रीय धरोहर की फिर से खोज करने में जो कुछ किया उससे इन राष्ट्रवादी नेताओं को बल तथा प्रोत्साहन मिला। दुर्भाग्य से कुछ राष्ट्रवादी नेता दूसरे छोर तक चले गए थे। भारत के अतीत की कमजोरी और पिछड़ेपन से आंख चुराकर गैर आलोचनात्मक ढंग से उसे महिमा मंडित करने लग गए थे। राष्ट्रवाद का उत्थान जो दिया हुआ है ना NCERT में, चैप्टर ट्वेल्थ की NCERT मॉडर्न हिस्ट्री में सटीक रूप से यही line same to same ditto copy paste था आपके एग्जाम में। जाके आप पेपर उल्टा लीजिए, सामने आपके अगर पेपर रखा है तो आपको यही चीज़ मिलेगा। आप इसका जब सार निकालेंगे तो वही दो स्टेटमेंट निकल के आएगा जो आपके एग्जाम में दिया हुआ है। अगले सवाल पर ले चलता हूँ मैं आपको, कॉपी पेस्ट में दिखाऊंगा। कांग्रेस के मंच से इस मांग को लेकर 1905 में गोखले और दादा भाई नौरोजी ने उठाया था स्वराज। गोखले और दादा भाई नौरोजी उसका दोनों हो जाएगा, उसका डी आंसर हो जाएगा। कल मैंने उसका बता दिया था दादा भाई नौरोजी, मैक्सिमम टीचर ने दादा भाई नौरोजी ही बताया है। लेकिन अगर आप यहाँ पर पढ़ेंगे तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि स्वशासित उपनिवेशों की तर्ज पर ब्रिटिश साम्राज्य के अंदर ही रहकर स्वशासन स्वराज का दावा पेश किया। कांग्रेस के मंच से इस मांग को 1905 में गोखले और दादा भाई नौरोजी ने उठाया था। आयोग उसका क्या आंसर देता है पता नहीं, लेकिन NCERT में यहीं से ये क्वेश्चन बनाया गया था। सोर्स तो यही है। कांग्रेस के अध्यक्ष के तौर पर अगर बोले तो उस समय कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे, कलकत्ता अधिवेशन में अध्यक्ष। 1905 में गोखले और 1906 में दादा भाई नौरोजी ने उठाया था। तो दादा भाई नौरोजी उसका आंसर इसलिए भी होना चाहिए क्योंकि इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि दादा भाई 1906 की बात कर रहा है, कलकत्ता अधिवेशन की बात कर रहा है। 1905 पूछेगा कौन आ जाएगा? गोखले आ जाएंगे। 1906 में दादा भाई नौरोजी आ जाएंगे। तो यहीं से कॉपी पेस्ट था आपका क्वेश्चन। इतना डिटेल में किसी ने भी नहीं बताया है, इसलिए नहीं बताया क्योंकि टीचरों ने, बहुत सारों ने NCERT कभी जीवन में खोल कर देखा ही नहीं है। मेरा कोई NCERT ऐसा नहीं है जो मैंने पढ़ा ना हो। ओके, आगे बढ़ते हैं, सुरेंद्रनाथ बनर्जी वाले क्वेश्चन पर ले चलता हूँ मैं आप लोगों को। सुरेंद्रनाथ बनर्जी से संबंधित जो क्वेश्चन पूछा गया था, और उससे पहले एक स्वदेशी बहिष्कार वाला दिखाता हूँ। स्वदेशी और बहिष्कार नाम से पूरा चैप्टर दिया हुआ है बंग भंग आंदोलन के समय का, किस आंदोलन में उठाया गया था। ये तो आसान सवाल है, इसको तो छोड़ सकते हैं। देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, मगर भारतीय राष्ट्रवादियों इन मामूली छूटों की मांग से बहुत आगे बढ़ चुके थे। वे अब राजनीतिक सत्ता की छाया मात्र से संतुष्ट होने वाले नहीं थे। अगस्त उन्नीस सौ अठारह में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने बम्बई में एक विदेश, विशेष सत्र बुलाया ताकि सुधारों के प्रस्ताव पर विचार किया जा सके। इस अधिवेशन के अध्यक्ष हसन इमाम थे। इस सत्र ने इन प्रस्तावों को निराशाजनक और असंतोषजनक बताया। अब तुम्हारा क्वेश्चन शुरू हो रहा है, बतलाकर इसकी जगह प्रभावी सुशासन की मांग रखी। सूर्यनाथ बनर्जी के नेतृत्व में कांग्रेस के कुछ वयोवृद्ध नेता सरकार के प्रस्ताव को स्वीकार करने के पक्ष में थे। उन्होंने कांग्रेस छोड़कर इंडियन लिबरल एसोसिएशन की स्थापना कर दी। कल पूछा गया था कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों के पक्ष में कुछ भारत के नेताओं ने कौन से संगठन की स्थापना की थी? इंडियन लिबरेस, लिबरल फेडरेशन की स्थापना की थी। ये आपका NCERT से क्वेश्चन है। एक ही NCERT बुक है अभी, सारे के सारे सवाल तुम्हें एक ही NCERT से दिख रहे हैं। जो भी मैं दिखा रहा हूँ आप सभी को, वो सभी एक ही NCERT से दिख रहा है अभी। क्या है? इंडियन लिबरल एसोसिएशन की स्थापना की थी। एनी बेसेंट भी इसमें शामिल थे, सूर्यनाथ बनर्जी भी शामिल थे इसमें। अगले सवाल पर चलते हम लोग। कैबिनेट मिशन के बारे में बताता हूँ। कैबिनेट मिशन से जो सवाल पूछा गया था, यहाँ पर देखो क्या दिया हुआ है। इसलिए भारतीय सरकार ने मार्च उन्नीस सौ छियालीस में एक कैबिनेट मिशन को भारत भेजा कि भारतीय नेताओं के भारत की सत्ता को सौंपने की शर्तों के बारे में बातचीत की जाए, यानी कि राष्ट्रवादी सरकार ऑप्शन में लिखा हुआ है वहाँ पर। आयोग उसका आंसर जो भी दे, लेकिन मैं आपको बुक में दिखा रहा हूँ सोर्स कहाँ से पूछा गया है। क्या लिखा हुआ है कि भारतीय नेताओं को सत्ता सौंपने के बारे में बातचीत की जाए। कैबिनेट मिशन ने दो स्तरों वाली एक संघीय योजना का प्रस्ताव दिया, जिसमें आशा की गई कि बड़ी मात्रा में क्षेत्रीय स्वायत्तता देकर भी राष्ट्रीय एकता को बनाए रखा जा सकता है। और दूसरी चीज़ कौन सी इसने बात की थी? इसने संविधान सभा की भी बात की थी। ओके, देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। साथ ही प्रांतों में अपने अपने क्षेत्रीय संगठन भी बना बनाया जा सके, उसे आपसी समझौतों के द्वारा अपनी कुछ शक्तियाँ सौंप सके, ये सब उसके बारे में दिया हुआ है। ये देखो यहाँ पर दिया हुआ है, संविधान सभा के गठन कर सकती है। संघीय भारत के लिए एक संविधान बनाने के उद्देश्य से भी इसको भेजा गया था। तो यानी कि राष्ट्रवादी सरकार और संविधान सभा मूल उद्देश्य था कैबिनेट प्रस्ताव का। स्वीकार हुआ नहीं हुआ, आंसर क्या देता है वो अलग चीज़ है। मैं मूल रूप से आपको क्या दिखा रहा हूँ कि अब आपके अगले की रणनीति क्या होगी। 69 की रणनीति, 68 के पेपर को बार बार देखिए, 10 बार देखिए, 20 बार देखिए, बैठ कर याद हो जाना चाहिए एक एक क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पूछा है, उसी हिसाब से रणनीति बनाई जाती है। अपना फ्रस्ट्रेशन किसी यूट्यूबर पर निकालना, चीखना चिल्लाना, वो अलग चीज़ होता है, लेकिन आपको अगर वाकई ऑफिसर बनना है तो रणनीति आपको खुद बनानी पड़ेगी। मैं हूँ, कोई और चैनल वाला हो, वो बस आपको बता सकता है कि क्या-क्या करना चाहिए। करना आपको ही है, पढ़ना आपको ही है। ओके, अगले सवाल पर चलते हैं। अभी बहुत सारा मैं दिखाऊंगा, अभी ध्यानपूर्वक देखते रहो। कस्तकारी और ग्रामीण भद्रजन गांव का मुखिया मुकद्दम, छोटे जमींदार खुद एक उच्च स्तरीय जीवन का आनंद उठाते थे। दिल्ली सल्तनत NCERT एलेवेंथ का खोलिए, मध्यकाल का दिल्ली सल्तनत, प्रशासन में पड़ जाइए। पुराने NCERT में बात कर रहा हूँ, अभी तो एलेवेंथ ट्वेल्थ के NCERT में ही घूम रहा हूँ, अभी साइंस के क्वेश्चन भी मैं दिखाने वाला हूँ, थोड़ा सा धैर्य रखिएगा। खुद मुकद्दम दिख गया, अगले वाले में फिर से दिखाता हूँ मैं खुद मुकद्दम। स्थानीय सरकार, स्थानीय जो प्रशासन था ना उसमें ये लोग काम करते थे। यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है कि परगने का प्रधान आमिल था। गांव में सबसे अधिक प्रभावशाली लोग खूत और मुकद्दम होते थे। गांव का एक पटवारी होता था। गांव के शासन के संबंध में पर्याप्त जानकारी का अभाव है। गांव का भूराजस्व बकाया रहने पर भी इसके अब आगे जो भी था, तो यानी कि खुद मुकद्दम जो है वो कहीं राजस्व का भी काम करते थे, गांव के प्रधान का भी काम करते थे, पटवारी का भी काम करते थे कई जगह, तो इसलिए उसका आंसर डी होना चाहिए। आयोग आंसर देगा वो अलग चीज़ है, सोर्स आपका NCERT है, हिस्ट्री NCERT. अगले पर चलते, वैसे आसान सवाल था ये, कुछ ज़्यादा तो नहीं था इसमें। अब एक सवाल पूछा गया था किसके बारे में, शेर शाह सूरी के बारे में। गोंडों पर, गोंड पर अपनी विजय के बाद शेर खां ने हुमायूं के पास प्रस्ताव भेजा कि यदि सेम लाइन कॉपी पेस्ट है, कि प्रस्ताव हुमायूं के पास किसने भेजा था कि अगर आप बंगाल पर मुझे कब्जा करने देंगे तो मैं बिहार का क्षेत्र आपको छोड़ दूंगा। बंगाल पर उसका अधिकार बना रहने दिया जाए तो वह बिहार उसे सौंप देगा और दस लाख सालाना देगा। यही स्पष्ट नहीं है कि इस प्रस्ताव के सिलसिले में शेर खां इतना ईमानदारी था या वगैरह वगैरह। सेम लाइन दिखा कि नहीं कि अगर आप बंगाल पर मेरा प्रभुत्व बनने देंगे तो मैं आपको बिहार पूरा पूरा दे दूंगा। शेर खां ने हुमायूं को बोला था। कट पेस्ट है लाइन, ये लाइन उठा के जैसे लग रहा है कि कॉपी पेस्ट कर दिया गया है आपके एग्जाम में। कहीं भी ऐसा सोर्स किसी ने बता दिया हो ना तो मुझे आके बता देना कि नहीं किसी और ने भी बताया है। ये पेड़ वाला एक सवाल पूछा था, ये तो ग्रुप में ही किसी बच्चे ने भेजा था। यहाँ पर आप देख सकते हैं पेड़ के बारे में जो एक सवाल था, ये यहीं से ही सवाल पूछा गया था, सीधा सीधा सा NCERT से उठा के कॉपी पेस्ट था। और एक था कौन सा, असहयोग आंदोलन के बारे में। आंदोलन की शुरुआत शहरी मध्य वर्ग की हिस्सेदारी के साथ हुई। हजारों विद्यार्थियों ने स्कूल कॉलेज छोड़ दिया, हेडमास्टर शिक्षकों ने इस्तीफा दे दिया, वकीलों ने मुकदमा लड़ना बंद कर दिया। मद्रास के अलावा ज़्यादातर प्रांतों में परिषद चुनाव का बहिष्कार किया गया। मद्रास में गैर ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई जस्टिस पार्टी का मानना था कि काउंसिल में प्रवेश के जरिए उन्हें भी मताधिकार मिल सकते हैं। सेम लाइन था कॉपी पेस्ट एग्जाम में, जो सामान्य रूप से केवल ब्राह्मणों को मिल पाता है, इसलिए इस पार्टी ने चुनाव का बहिष्कार नहीं किया था। देखो जाके एग्जाम में आपको वही कॉपी पेस्ट मिलेगा यहाँ से। और भी दिखाऊं, और भी दिखाता हूँ भाई, अभी रुक जाओ। ये कृष्णदेव राय जी के बारे में है। कृष्णदेव राय जी ने उन्होंने अपनी माँ के नाम पर विजयनगर के समीप ही नागलपुर नामक एक उपनगर की स्थापना की थी। आपके एग्जाम का क्वेश्चन है। और बताइए, अब आप किसको दोष देंगे? किसी टीचर को दे सकते हैं आप दोष।
साइंस का क्वेश्चन, धातु कार्बोनेट के बारे में पूछा गया, मेटल कार्बोनेट और धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट के बारे में पूछा गया, कौन सा गैस का उत्सर्जन होता है। इसका मैंने आंसर बताया था सी ओ टू। बहुत सारे जगह इसका एच टू वगैरह बता रहे, हाइड्रोजन वगैरह क्या क्या बता रहे हैं। NCERT में मैं जो मानता हूँ, जो पढ़ता हूँ, वही आपको बताता हूँ, इसलिए कुछ आंसर मेरे भले ही गलत हैं, लेकिन जो आंसर मैंने सही बताए हैं वो बिल्कुल सटीक हैं, सौ परसेंट सटीक आंसर दिए थे। इसका मैं दिखा देता हूँ कहाँ था आंसर, ये रहा। धातु कार्बोनेट या धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट को अम्ल में मिलाते हैं, यही क्वेश्चन है। देखो जाके कि मेटल को जब हम एसिड, मेटल कार्बोनेट को जब हम एसिड के साथ अभिक्रिया करवाते हैं तो कौन सा गैस उत्सर्जित होता है, तो लवण बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड एक गैस है, सी ओ टू गैस बनता है और जल बनता है। तो गैस एक ही है, C O two, carbon dioxide बनता है मेटल कार्बोनेट का एसिड के साथ रिएक्शन करवाने पर। एसिड बेस जो चैप्टर है उससे आपके दो से तीन सवाल डायरेक्ट उठाए कॉपी पेस्ट किए गए थे आपके एग्जाम में। ए एल टू ओ थ्री जो है प्लस जेड एन ओ, ये भी आपका जिंक ऑक्साइड वाला क्वेश्चन कॉपी पेस्ट था NCERT से। और भी दिखाता हूँ अभी, रुक जाइए, बहुत सारे क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ भाई। कार्पेल्स जो कंकाल तंत्र के बारे में पूछा गया है, जिसका बहुत सारे लोग कार्टेजन आंसर बता रहे हैं, तो कार्पेल्स के बारे में क्या लिखा हुआ है, कार्पेल्स के बारे मैंने कार्पेल्स बताया था, बहुत सारे लोग अलग बता रहे हैं, उन दोनों को मैं दिखा दूंगा, आयोग का आंसर आ ही जाएगा, उसके बाद मैच हो जाएगा अपना। ओके, देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर कि these joints help in locomotions and many other movement. वही लिखा हुआ है कि घुमाव में, मुड़ने में, मोड़ने में कौन सा जॉइंट मदद करता है, कौन सा मदद करता है, और जो कठोर भी नहीं होता है, ये शब्द भी उसमें लिखा हुआ है क्वेश्चन में। Ball and socket joint between humerus and pectorals, hinge joint, pivot joints. मुझे ये बायो का इंग्लिश किसी का भी कमज़ोर होता है, हम हिंदी मीडियम के छात्र हैं इसीलिए हो सकता है। Between the carpals and the saddle joints. Okay, एक कार्पेल्स का मैंने दिखा दिया। अब बात करते हैं कार्टिलेज की। क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि वो कठोर नहीं होता है। Bone and cartilage, the former has very hard matrix due to calcium salt. Calcium salt के कारण कार्टिलेज जो होता है बहुत ही हार्ड होता है। कार्टिलेज आपका मस्तिष्क के हड्डी में होता है, जबकि जो कार्पल्स होता है वो कलाई के पास होता है, कलाई के पास होता है ये। अब इसका आंसर आयोग जो देता है वो देख लेंगे, लेकिन सोर्स आपका NCERT ही था। ओके, अगले पर चलें। अगले कौन सा था? एक था कि फोटो डायोड, मैंने आंसर बताया था।
इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग में कौन सा चीज़ यूज किया जाता है, सबसे ज़्यादा ये पूछा गया था। इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग की बात कर रहा था, बार बार मैं कह रहा हूँ इलेक्ट्रॉनिक्स एप्लीकेशन लिखा हुआ है शब्द। तो फोटो डायोड का सबसे अधिक यूज होता है, ये लिखा हुआ है यहाँ पर। ये क्या काम करता है फोटो डायोड, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ है photo diodes used for detecting optical signals. Optical जो सिग्नल होता है ना, इसको यूज का, इसको डिटेक्ट करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम में यूज किया, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम लिखा हुआ है। फोटोवोल्टिक सेल का यूज किया जाता है सोलर पैनल में, सोलर पैनल में किया जाता है फोटोवोल्टिक सेल का, जो बहुत सारे लोग आंसर बता रहे हैं। फोटो डायोड्स का यूज किया जाता है इलेक्ट्रॉनिक्स एप्लीकेशन में। ओके, यहीं से आपका ये भी NCERT है, NCERT या गुरु है, यहाँ से आपका सवाल पूछा गया था। अल्फा पार्टिकल के बारे में पूछा गया था। तो अल्फा, अल्फा पार्टिकल जो होते हैं वो पॉजिटिव चार्ज होता है। देखो NCERT में डायरेक्ट लिखा हुआ है, ये तो आसान सवाल था आपका। तिहत्तरवां संविधान संशोधन से पूछा गया था। पॉलिटी के क्वेश्चन त्रिस्तरीय, चतुर्थ स्तरीय, ब्लॉक स्तर के होते। देखो यहाँ पर बड़ा बड़ा खंड में लिखा हुआ है, ये भी आपका सवाल पूछा गया था NCERT से। ओके, और ये कौन सा था? गंगा के दक्षिण के नदियों के आसपास प्राचीन काल मगध के नाम से जाना जाता था गंगा के दक्षिण के क्षेत्र को, ये भी सही है आपका, यहाँ से पूछा गया था। तो इतने सारे क्वेश्चन के दिखा दिए हैं मैंने, और भी मैं चाहता दिखा सकता था, ज्योग्राफी का भी दिखा सकता था सबका। अब आते हैं मूल मुद्दे पर, इतना सारा क्यों दिखाया है, क्या दिखाया है, कैसे दिखाया है। तो अभी तक जो भी है मैंने दिखाया, सोर्स सारा दिखाया है। इससे आपको क्या आइडिया लगा होगा? इससे ये आइडिया लगता है ना कि अगर आपको 69 देना है तो बेसिक होता है जीएस का NCERT। बहुत सारे रेफरेंस बुक होते हैं, चाहे पॉलिटी का हो लक्ष्मीकांत, या फिर B L Grover modern history का हो, स्पेक्ट्रम हो, बहुत अच्छी बुक है स्पेक्ट्रम, उससे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा नहीं पूछे जाते हैं, चाहे वो एस के पांडे की बुक हो, मैंने भी बताया था पढ़ने के लिए एस के पांडे, उसमें भी ये सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि इस बार जहाँ जहाँ से पूछा गया, जो जो टॉपिक से पूछा गया, अगली बार भी उसी टॉपिक से पूछा जाए। लेकिन NCERT जो होता है ना बुक, सिक्स टू ट्वेल्थ के जो बुक होते हैं NCERT के सभी सब्जेक्ट के, ये जीएस का आधार होता है। बिना इसके आप नहीं कर सकते हैं किसी भी एग्ज़ाम के जीएस का प्रिपरेशन। किसी भी एग्ज़ाम को देना, आपको यूपीएससी देना हो, यूपी का एग्ज़ाम देना हो, बिहार का देना हो, NCERT आपको पढ़ना ही पड़ेगा, नो अदर ऑप्शन। इसलिए और भी क्यों पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आपके मेंस में निबंध का पेपर भी ऐड हो गया है। और जहाँ तक मैं श्योर हूँ कि इस बार के जी एस वन और जी एस टू में आपको अड़सठवीं बी पी एस सी के मेंस एग्जामिनेशन में, में भी आपको NCERT के, अ, से प्रश्न पूछे जाएंगे और आपको ऐसे ही सरप्राइज़ मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर भी प्रश्नों का स्तर बढ़ सकता है, अलग प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इसलिए जिनके पास भी NCERT है, किस किस सब्जेक्ट का पढ़ना है मैं वो भी बता देता हूँ। पीटी को लेकर अगर नोट करना है आपको तो नोट कर लीजिए। हिस्ट्री का पढ़ना है, हिस्ट्री का सिक्स टू ट्वेल्थ पढ़ना है, और एलेवन ट्वेल्थ का ओल्ड NCERT भी पढ़ना है। सिक्स टू ट्वेल्थ तो आप न्यू वाला पढ़ लीजिए, लेकिन एलेवन ट्वेल्थ का ओल्ड NCERT ज़रूर पढ़िए, एलेवन ट्वेल्थ का ओल्ड NCERT ज़रूर पढ़िए। सिक्स टू ट्वेल्थ अगर आपको नहीं भी पढ़ना है तो भी एलेवन ट्वेल्थ तो मिनिमम पढ़ना ही पढ़ना पड़ता है हिस्ट्री के लिए। बाकी स्पेक्ट्रम और एमसीक्यू लगा के आप कर सकते हैं हिस्ट्री का। हिस्ट्री पर ज़्यादा जोर नहीं होना चाहिए क्योंकि आसान होता है, इतना भारी सेक्शन नहीं होता है। बिहार स्पेशल हिस्ट्री जो भी सवाल पूछे गए थे वो बिहार स्पेशल के डीप हिस्से से पूछे गए थे। कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जिसको नहीं छूना चाहिए था अगर आपको नहीं आ रहा है तो। तो हिस्ट्री का NCERT पढ़िए सिक्स टू ट्वेल्थ और एलेवन ट्वेल्थ का ओल्ड NCERT भी पढ़ना पढ़ना आपको ही पड़ेगा। एग्जाम देना तो पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो नहीं मत दो। पॉलिटी पर आते हैं। पॉलिटी के जो है वो अगर आप नहीं पढ़ना चाहते हैं पीटी के लिए तो लक्ष्मीकांत से हो जाता है, कुछ खास नहीं पॉलिटी के सवाल रहते हैं, सारे आसान आसान से सवाल रहते हैं। लेकिन कुछ कुछ चैप्टर फिर भी आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि जैसे कम्युनिटी वाला सवाल पूछा गया था, सामुदायिक विकास वाला जो पूछा गया था 1952 में पहला शुरू किया गया है कार्यक्रम इंटीग्रेटेड विलेज डेवलपमेंट प्रोग्राम, ग्रामीण विकास के लिए शुरू किया गया था पहला कार्यक्रम। तो ये भी आपका NCERT से ही पूछा गया था, कॉपी पेस्ट था, लाइन बाय लाइन NCERT से पूछा गया था। तो इसलिए आपको पॉलिटी की NCERT भी पढ़नी चाहिए, ज़रूर पढ़नी चाहिए। पीटी के लिए नहीं तो कम से कम मेंस के लिए आपको पढ़नी चाहिए, क्योंकि मेंस में भी वहाँ से सवाल बनाए जा सकते हैं आने वाले दिनों में। पीटी में भी जो पंचायती राज वगैरह होता है या आज़ादी के बाद भारत के इतिहास से जो सवाल पूछे जाते हैं, राजनीतिक इतिहास या आर्थिक इतिहास, वो आपको पॉलिटी इकोनॉमी के NCERT में ही मिलेगा और कहीं भी नहीं मिलता है। ध्यानपूर्वक समझिएगा चीज़ों को अच्छे से, कंसाइज फॉर्म में जो समझा रहा हूँ वो समझने की कोशिश करना है। ओके, अब आते हैं भूगोल की बात। भूगोल का NCERT बहुत ही बेस्ट है। भूगोल का सिक्सटी ट्वेल्थ इसका भी पढ़ना चाहिए। ट्वेल्थ का अगर नहीं भी पढ़ते हैं तो सिक्सटी एलेवन तो पढ़ना ही चाहिए, सिक्स से लेकर एलेवन तक। न्यू NCERT पढ़ना चाहिए, हिंदी इंग्लिश दोनों मिल जाएगा। मेरे पास बहुत सारे NCERT है, मैं मेंस ग्रुप में भेज दूंगा, वहाँ पर आप ले सकते हैं उसको। इसी तरह से सोशल इशू का NCERT आता है, सामाजिक मुद्दे करके आते हैं, हमारा सामाजिक मुद्दा, उसको आप जब पढ़ेंगे तो आपको निबंध में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। निबंध पेपर में आपको बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा सामाजिक मुद्दे के जो N C N C E R T हैं। इकोनॉमिक्स का NCERT है, जैसे उन्नीस सौ बिरानवे तिरानवे वाला एक सवाल पूछा गया था कि, तो जो क्वेश्चन पूछा गया था यूनियन बजट उन्नीस सौ बिरानवे तिरानवे के बारे में, ये NCERT में दिया हुआ है। एलपीजी नाम से एक चैप्टर है, लिबरलाइजेशन प्राइवेटाइजेशन ग्लोबलाइजेशन, उसमें आपको डिटेल में ये मिल जाएगा। पंचवर्षीय योजना से सवाल पूछा गया था, नियोजित अर्थव्यवस्था करके एक चैप्टर ही है पूरा का पूरा नियोजन, जिसे प्लानिंग था, और यहाँ से एक आपका सवाल बना हुआ था। अगली बार अलग टॉपिक से आ सकता है, लेकिन आएगा वो ज़रूर और वहीं से आएगा, क्योंकि सोर्स ही वही है। सरकारी तौर पर किसी भी इंफॉर्मेशन को, नॉलेज को देने का बच्चों में वही सोर्स NCERT ही है मूल रूप से, और कोई सोर्स नहीं है, इसलिए उसको आपको पढ़ना ही पड़ेगा।
साइंस के क्वेश्चंस ने सबसे ज़्यादा परेशान किए हैं लोगों को। साइंस के कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो बिल्कुल छोड़ने वाले तो उनको नहीं छोड़ना चाहिए था, जैसे वो जो मादा एनफिलीज मच्छर के बारे में पूछा था, यही जो स्केलेटन के बारे में पूछा गया था, इन सब क्वेश्चनों को छोड़ देना चाहिए था। नहीं आ रहा निगेटिव मार्किंग के कारण छोड़ देना चाहिए था। लेकिन अगर आपको पढ़ना है, साइंस की तैयारी करनी है अच्छे से, तो वही six to twelfth N C E R T पढ़िए, यहीं से सारे के सारे सवाल बनते हैं। एलेवन ट्वेल्थ की NCERT थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना, क्योंकि बीपीएससी टफ क्वेश्चन बना रही है और यहाँ से बना रही है, इसी को पढ़ना है। अब आते हैं कि एमसीक्यू कहाँ से प्रैक्टिस करें 69 के लिए। 30 सितंबर आपका एग्ज़ाम का डेट घोषित किया गया है। इस पर भी हम लोग बात करेंगे कि मेंस का पढ़ना चाहिए या प्री का। अभी आप मेनली मेंस का तैयारी करिए, NCERT से पढ़ पढ़ के, नोट्स बना के, आंसर राइटिंग करके, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखकर, टॉपिक एक एक पढ़ के, कोई समझने वाली चीज़ नहीं आती है तो उसको समझने की कोशिश कीजिए, कहीं से जहाँ से भी हो सके। तो वो आपको अभी मेंस की ही तैयारी करनी चाहिए। कम से कम जून तक तो मेंस का ही कीजिए। जुलाई अगस्त अगर आप प्री का कर लेंगे, सितंबर भी कर लेंगे तो तीन महीने में हो जाएगा, तो उतना इनफ होता है। अभी बहुत दिन है इस एग्ज़ाम में, इसलिए पूरा का पूरा फ़ायदा उठाना, क्योंकि फिर वो आपको मेंस के लिए समय नहीं दिया जाएगा। सितंबर में अगर होता है प्री तो फिर नवंबर लास्ट तक या दिसंबर में आपका मेंस एग्ज़ाम ले लेगा दो महीने बाद। तो इसी तरह से आपको करना है। पीटी का भी नहीं, मेंस का खूब अच्छे से तैयारी कीजिए NCERT पढ़ के, तो पीटी अपने आप तैयार होता जाता है। फिर आपको लास्ट में फैक्ट्स देखना होता है। ओके, तो इसको आपको तैयार करना है। अब आते हैं कि NCERT के एमसीक्यू कहाँ से प्रैक्टिस करें। बहुत सारी बुकें आती हैं मार्केट में, मैं किसी एक बुक का नाम नहीं बताऊंगा। NCERT MCQ नाम से, NCERT MCQ नाम से बहुत सारी बुकें आती हैं मार्केट में। इन बुकों को खरीद लीजिए, सारे सब्जेक्ट के, हिस्ट्री के, पॉलिटी के, ज्योग्राफी के, इकोनॉमिक्स के, साइंस के, बस ये पांच सब्जेक्ट का खरीदना है। इन पांच सब्जेक्ट को खूब अच्छे से प्रैक्टिस करना है। लेकिन ऐसा नहीं है कि घटना चक्र के एमसीक्यू को छोड़ देना है, क्योंकि प्रीवियस ईयर से बहुत सारे सवाल इस बार भी आपके पूछे गए हैं, खासतौर से बिहार स्पेशल में बहुत सारे पूछे गए हैं। कुछ क्वेश्चंस तो नए बनाए हैं इन्होंने, निसंदेह बहुत ही अच्छा पेपर था, लेकिन इसको ज़रूर पढ़िए और एमसीक्यू प्रैक्टिस करने के लिए इसी को यूज़ करना है, NCERT MCQ। Clear हो गया होगा। अगर हम लोग इस पेपर की बात करें 68 के पेपर में किस तरह के सवाल थे, तो फैक्ट भी थे प्लस कॉन्सेप्ट भी था। फैक्ट आधारित सवाल जो थे वो सत्तर परसेंट के करीब में सवाल जो फैक्ट आधारित थे, तीस परसेंट या उससे कम ही सवाल जो थे वो कॉन्सेप्ट आधारित थे। अगर सब कुछ सही गया, कल मैंने बताया था 105 कट ऑफ, तो बहुत सारे लोग बोल रहे थे 105 कैसे चला जाएगा, कुछ भी ठीक है नहीं जाएगा, भगवान करे 105 ना जाए, 100 ही जाए, लेकिन इसके आसपास तो कट ऑफ रहेगा ही। 100 प्लस माइनस पाँच कर लो, लेकिन इसके आसपास तो कट ऑफ रहेगा ही रहेगा। इससे अगर बहुत ही कम जाता है तो और भी अच्छी बात है, बहुत सारे लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा भाई, और मेरा क्या जा रहा है इसमें। इसलिए मैं आपको यही बोलूँगा कि 68 BPSC PT के पेपर को देखकर जो हमने एनालिसिस किया है उसको ध्यानपूर्वक देखिए। सोर्स आपका क्लियर हो गया 68 बीपी के लिए, 68 बीपीएससी के पेपर देखकर 69 के लिए क्या सोर्स था, NCERT ही सोर्स है।
और कोई सोर्स नहीं है, किसी मास्टर का नोट्स नहीं, किसी कोचिंग का नोट्स नहीं, कोई मटेरियल नहीं, कुछ भी नहीं, नथिंग, जीरो। सिर्फ और सिर्फ NCERT ही सोर्स है और इससे जुड़े हुए एमसीक्यू सोर्स है। उसी पर मूल रूप से फोकस कीजिए, पढ़ना शुरू कर दीजिए आज से ही। 69 अगर ढंग से देना है तो, 68 का अगर मेंस देना है तो आपके पास समय बिल्कुल नहीं है। निबंध लेखन की प्रैक्टिस अभी से कर लीजिए। लेखन शैली अच्छी नहीं होगी तो पहले ही आप बाहर हो जाएंगे। निबंध पेपर गेम चेंजर साबित होगा इस बार। तो एक बस मुझे ये बताना था कि सोर्स कहाँ से था, इससे ये ज़रूर पता चल जाता है कि 69 बीपीएससी के लिए कहाँ कहाँ से क्या क्या पढ़ना चाहिए। अगर आप पीटी के लिए पढ़ना चाहते हैं 69 के पीटी के लिए, तो अभी तो मैं आपको बोलूँगा हिस्ट्री से शुरू कीजिए, फिर ज्योग्राफी, फिर पॉलिटी, फिर इकोनॉमी। हिस्ट्री के बाद पॉलिटी पढ़ना तो ज़्यादा आसान लगेगा। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और साइंस को साथ साथ पढ़ते रहिए। एमसीक्यू NCERT बेस्ड ही लगाना है और कुछ भी नहीं लगाना है। बार बार मैं एक ही चीज़ रिपीट कर रहा हूँ, कोई टिप तो है नहीं, इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बैठ जाइए आपके दिमाग में। ओके, बस यही मुझे बताना था कि सोर्स क्या था। मूल रूप से यही मुझे डिस्कस करना था कि सोर्स क्या था। सोर्स पता चलते ही हमें क्या पता चल गया कि 69 के लिए कैसे प्रिपेयर करना है। जैसा भी लगा हो वीडियो ज़रूर बताना, कोई सजेशन देना हो, कोई आपको कुछ भी अच्छा लगा हो, बुरा लगा, ज़रूर कमेंट कीजिए। Thank you so much आप सभी का।